Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये Divine Masculine की करंट एनर्जी के ऊपर वीडियो है और बहुत ज़्यादा प्यारी एनर्जी निकल के आ रही है Divine Masculine की तरफ से। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, या मैं ये कहूँ ये रीयूनियन की एनर्जी है, ठीक है, जो मुझे पिक हो रही है, ठीक है, कंटिन्यू। और एक सॉन्ग भी चैनल हुआ है और जो एक लाइन है शुरू की सॉन्ग की, वो उसी से मुझे पता चल गया कि डीएम जो हैं आपसे मिलना चाहते हैं या आपसे मिलने की तमन्ना उनके मन में बहुत ज़्यादा है। किसी ना किसी तरीके से सब कुछ चीज़ें ठीक होते ही वो आपसे कांटेक्ट ज़रूर करेंगे या करें भी आपसे बहुत जल्दी ही, ठीक है। कम्युनिकेशन आपको मिलेगा आपके पर्सन की तरफ से, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा, एकदम जैसे कि एक स्पिरिचुअल कपल होता है, डिवाइन कपल होता है, आपको ये फील होगा इस टाइम में जब वो आपसे कांटेक्ट करेंगे। और ये बहुत जल्दी होने वाला है क्योंकि ये सॉन्ग मुझे मेडिटेशन के टाइम पिक हुआ था और बहुत ज़्यादा मेरे आ, इस एक मेडिटेशन के टाइम पे ही चेहरे पे स्माइल, जो एक डिवाइन स्माइल होती है, एक सबकॉन्शियस माइंड की जो स्माइल होती है, जो कनेक्ट हमारे यूनिवर्स से होता है, तो डायरेक्ट जो चैनलिंग हुई है सॉन्ग की वो यही है कि जो आपके पार्टनर हैं मिलने का बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, अगर अभी उनका कुछ भी बिजी शेड्यूल है या अपना कर्मा बैलेंस करने में लगे हैं, तो ये चीज़ें बहुत जल्दी ही यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट आउट होंगी और आपसे वो बहुत जल्दी मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। और मे भी आपसे नवरात्रि से पहले ये कांटेक्ट आपको आपके पार्टनर से मिल जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी आ रही है, बहुत सी निगेटिविटी रिलीज़ हुई है, बहुत ज़्यादा एक शिफ्ट आप लोगों ने इस टाइम में फील किया होगा कि आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी यहाँ पर शिफ्ट हुई है, ठीक है। क्योंकि डीएफ भी अब बहुत ज़्यादा निगेटिविटी से डील नहीं कर रही है, पॉजिटिविटी से डील कर रही है। धीरे धीरे जो भी निगेटिविटी थी या जो भी आपने अभी तक फेस किया था थ्री थ्री पोर्टल के बाद, वो सब चीज़ें अब यहाँ पर डीएफ की तरफ से स्पेशली बैलेंस हुई है। और जब डीएफ बैलेंस होने लगती है तो आपके पार्टनर ऑटोमेटिकली बैलेंस होना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये डीएफ आपके ही इनर वर्क का एक साइन है, या ये कहूँगी आपने जितना एफर्ट डाला है, जितना डेडिकेशन के साथ अपना इनर वर्क किया है, खुद की हीलिंग की है, वही चीज़ें आपके पार्टनर की और भी वर्क कर रही हैं, वो भी बैलेंस हो रहे हैं। थर्ड पार्टी एक तरीके से मैं ये कहूँगी अब उनका उसको थर्ड पार्टी को लेकर कोई इमोशन, कोई अटैचमेंट या फीलिंग नहीं है आपके पार्टनर के अंदर। और थर्ड पार्टी को लेकर भी मुझे जो चैनलिंग हुई है, जो मैंने कानों से सुना, डिवाइन ने मुझे सुनाया कि एक होता है ना, आप किसी रिलेशनशिप से निकलना चाहते हो बट सामने वाला आपको उस रिलेशनशिप से निकलने नहीं दे रहा है, कंट्रोल कर रहा है, नहीं रहो, वो खुश नहीं है तब भी नहीं, आपको मेरे साथ ही टाइम स्पेंड करना है, आपको मेरे साथ ही रहना है, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। जो थर्ड पार्टी की ये एनर्जी थी, बट अब थर्ड पार्टी खुद बोल रही है कि आ, मुझे आपकी लाइफ से जाना है। ये मैंने खुद कान से सुना है, जो डिवाइन ने सुनाया है मुझे, कि थर्ड पार्टी की तरफ से डीएम को मैसेज मिल रहे हैं डीएम को साइन दिए जा रहे हैं या डीएम से ऐसी बातें चल रही हैं थर्ड पार्टी की तरफ से कि मुझे आपके साथ नहीं रहना है, मैं किसी और से प्यार करती हूँ या मुझे कहीं और शिफ्ट करा दीजिए, या डाइवोर्स जैसी चीज़ें भी यहाँ पर हो सकती हैं आपके पार्टनर के और थर्ड पार्टी के बीच में, या जो गर्लफ्रेंड है वो भी इस टाइम में उनको छोड़कर जा सकती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मुझे क्लियर सुनाई दिया था, ठीक है। तो थर्ड पार्टी भी अब एक टाइम आता है डिवाइन टाइमिंग की, थर्ड पार्टी को भी अब आपके पार्टनर की लाइफ से जाना होगा, चाहे वो डीएफ की तरफ हो चाहे डीएम की तरफ हो। थर्ड पार्टी रिलीज़ बहुत पावरफुल तरीके से हो रही है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी है इसमें। अगर मैं बात करूं, डीएम को किसी तरीके से एफर्ट नहीं डालना है थर्ड पार्टी को रिलीज़ करने में। जो डीएम सोच रहे थे कि ये मेरी लाइफ से चली जाए या ये मुझे डाइवोर्स दे दे या मैं इस रिलेशनशिप से बाहर आना चाहता हूँ, डिवाइन से प्रेयर कर रहे थे कि किसी तरीके से प्लीज़ डिवाइन मेरी हेल्प कीजिए, मुझे गाइड कीजिए, ठीक है। डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली अगर उनको ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में भी नहीं पता है तब भी वो उनकी प्रेयर बहुत ज़्यादा वर्क कर रही हैं, उनको थर्ड पार्टी से बाहर निकाल रही हैं। उनके सारे जो मैनिफेस्टेशन हैं या जो वो सोच रहे हैं कि ये मेरे साथ हो जाए, भगवान मुझे थर्ड पार्टी से निकाल दे, ठीक है, और तो वो चीज़ें डीएम के साथ हो रही हैं। और जो डीएम अगर स्टक भी थे अपने कार्मिक पार्टनर के साथ और प्रेयर भी नहीं कर रहे थे, एक तरीके से जब डिवाइन टाइमिंग आता है और आपका कर्मा बैलेंस हो जाता है तो वो ईजी वे में वो चीज़ें अपने आप होना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। एफर्टलेस हो रहा है सब कुछ उनकी तरफ, ठीक है, किसी चीज़ में एफर्ट नहीं लगाना पड़ रहा है, कुछ चीज़ें अपने आप बैलेंस हो रही हैं। और डीएफ के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, बहुत ज़्यादा रोमांटिक एनर्जी या बहुत ज़्यादा रोमांटिक वाली आ, मुझे एनर्जी पिक हो रही है आपके काउंटर पार्ट की, सेक्सुअल एनर्जी भी, ठीक है, डीएफ की तरफ भी है बट सैक्रेड में चेंज हो चुकी है। और डीएम की तरफ भी अब वो एक ऐसा वाला नहीं है कि बस इंटीमेसी चाहिए, नहीं, इंटीमेसी नहीं चाहिए, आप भी चाहिए, ठीक है। एक प्योर लव, एक डिवाइन लव जो डीएम फील कर पा रहे हैं और आपको उनका टच, ठीक है, मेडिटेशन के टाइम फील हो सकता है, मे बी उनका आपको कुछ ऐसी प्रेजेंस लग सकती है अपने आसपास कि कोई आपको टच कर रहा है, अचानक से आपके चेहरे पे एक सब स्माइल आ जाना या उनकी कोई बात याद आ जाना, या आप अचानक से उनको मिस करने लगो, अचानक से आपके माइंड में वो आना स्टार्ट कर दें, ठीक है, कुछ बातें आपको याद आने लगे, ठीक है, या आपका, और ये एक साइन मुझे बहुत स्ट्रांग मिला है कि आप में से बहुत से डीएफ के साथ स्ट्रांग टेलीपैथी चल रहा है इस टाइम में, ठीक है। ये एक बहुत प्यारा साइन है आपके लिए। दूसरा, आपको सिंक्रोनिसिटी आपके पर्सन के नाम की अचानक से बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, वहाँ पर जहाँ आपने आ, सोचा भी नहीं कि यहाँ आपको आपके पार्टनर का नाम दिख सकता है या आप सुन सकते हैं, ठीक है। तो ये रीयूनियन की एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा पिक हुई है, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है। और जो सॉन्ग है, वैसे तो सिर्फ सॉन्ग का पहले ही लाइन मुझे जिसमें ये क्लियर है कि वो मिलना चाहते हैं, बट आप पूरा सॉन्ग सुनना चाहें तो पूरा भी सुन सुन सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी।
तो आज की एनर्जी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है आपके काउंटर पार्ट की तरफ से और ये आप देखेंगे कि जो नवरात्रि आ रहा है धीरे धीरे नवरात्रि तक आते आते और ज़्यादा एनर्जी शिफ्ट होगी और ज़्यादा पॉजिटिविटी को पिक करेंगे या पॉजिटिविटी को अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।